स्वास्थ्य वर्धक रसोई के 12 टिप्स। पहला, आपको सेंधा नमक खाने को हर कोई बोलेगा, लेकिन हम सेंधा नमक और साधारण नमक दोनों का ही उपयोग करते हैं। सेंधा नमक हमारे शरीर के लिए काफ़ी उपयोगी होता है और खाने में भी हल्का अच्छा लगता है। दूसरा, आप खाना बनाते समय रिफाइंड तेल का उपयोग नहीं करें, क्योंकि रिफाइंड तेल में बहुत सारे केमिकल्स होते हैं जो हमारे शरीर को बहुत अधिक नुकसान पहुंचाते हैं। हमारे शरीर की बहुत सारी बीमारियों का कारण भी ये बनते हैं। इसलिए आप नारियल, मूंगफली, तिल या फिर सरसों के तेल का ही उपयोग करें। तीसरा, किचन में एग्जॉस्ट फैन ज़रूरी होता है, क्योंकि गर्म हवा को बाहर करना ज़रूरी है, नहीं तो हमें सांस लेने में दिक्कत होती है। चौथा, कहीं भी काम करते वक्त या फिर कोई काम नहीं है और आप बोर हो रहे हैं तो अच्छा लगने वाला कोई गाना या फिर भजन चलाएं, आपको उसको सुनकर अच्छा लगेगा, थकान कम होगी और आप बोर भी नहीं होंगे। पांचवा, चीनी की जगह देसी गुड़ या फिर देसी शक्कर का प्रयोग करें, स्वास्थ्य के लिए बहुत फ़ायदेमंद होता है इनका उपयोग करना। छठा, छोंक लगाते समय राई के साथ कलौंजी का भी प्रयोग करें। कलौंजी का प्रयोग घर में स्वास्थ्य संबंधी उपायों में बहुत अधिक किया जाता है, क्योंकि कलौंजी में आयरन के साथ साथ कैल्शियम, पोटाशियम और फाइबर भरपूर मात्रा में होता है। सातवां, सोयाबीन बड़ी को दो घंटे पानी में भिगोकर मसलकर जहरीली झाग को बाहर निकालकर ही उपयोग करें। सोयाबीन में कैंसर रोधी तत्व होते हैं और ये वसा को भी कम करता है। आठवां, प्लास्टिक और एल्यूमिनियम को अपनी रसोई से तुरंत ही बाहर कर दें, क्योंकि ये आपके शरीर की बहुत सारी बीमारियों का कारण बनता है और ख़ासकर कैंसर रोग इसका एक अच्छा उदाहरण है। नौवां, देसी गाय के घी का ही उपयोग करें, क्योंकि इसमें बहुत सारे रोगों को दूर करने की शक्ति होती है। इसका उपयोग करने से हमारा वजन भी नहीं बढ़ता।
सबसे बड़ी बात, इसके उपयोग से हमारा दिमाग तेज होता है। इसको रात को सोते समय नाक में डालने या फिर नाभि में लगाने से बहुत अधिक फ़ायदा होता है, इसलिए इसका उपयोग ज़रूर करें। दसवां, खाना बनाते समय मीठा नीम यानी कि कड़ी पत्ते का उपयोग ज़रूर करें, क्योंकि यह हमारे शरीर के लिए बहुत अधिक फ़ायदेमंद होता है और गुणों की भी ये खान है, जो आपको स्वस्थ रखने में आपकी मदद करता है। ग्यारहवां, यदि आपको बुखार आ रहा है तो एक लीटर पानी को उबालकर 250 ml कर लें। जब वह पानी साधारण तापमान पर आ जाए तो रोगी को थोड़ा-थोड़ा करके पिलाएं। ये पानी दवा की तरह काम करेगा और रोगी जल्द स्वस्थ भी हो जाएगा। बारहवां, रात को एक टीस्पून त्रिफला पाउडर एक कप पानी में डालकर रखें। सुबह इस पानी को कपड़े से छान लें और इस पानी से अपनी आँखों को धोएं। इसका प्रयोग करने से आँखों की रोशनी भी बढ़ती है और हमारी आँखों से चश्मा भी उतर जाता है। आखिर में जो कपड़े में छान कर रखा हुआ पाउडर बचा उसे फिर से एक गिलास पानी में भिगोकर रख दें। रात के समय उस पानी को पी लें। इससे आपका पेट अच्छी तरह से साफ होगा। तो दोस्तों, आपको हमारी ये जानकारी कैसी लगी और कौन सी जानकारी सबसे अच्छी लगी, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। यदि आप हमें फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे फेसबुक पेज को फॉलो करें। फिर मिलते हैं कुछ ऐसे ही ज़बरदस्त टॉपिक के साथ अगली वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों।